नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है Narendra Dan Charan निःशुल्क क्लासेस में। तो जैसा कि आज बहुत इंपॉर्टेंट बात है और बहुत से स्टूडेंट्स के फ़ायदे की बात करने आया हूँ। थंबनेल पे एक चीज़ लिखी हुई है, पावर इज पर्सनल। निश्चित रूप से एक motivationalvideo है और उन सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि मेरे पास बहुत से फ़ोन और कॉल्स आए, मैसेज आए कि सर रीट करें या secondgrade। एक जो संशय चल रहा है, रीट या फिर secondgrade, रीट या फिर secondgrade, आखिर इन दोनों में से हम कौन सी तैयारी करें। कईयों का ये मानना है कि सर अब तैयारी करने की हिम्मत नहीं। ये वीडियो सिर्फ इन लोगों के लिए है, आज का वीडियो, और इसका भी उत्तर जरूर दूंगा कि अब तैयारी करने की हिम्मत नहीं, बहुत परेशान हो चुके हैं, बहुत मेहनत की थी, रीट में इतने अच्छे अंक बनाए थे, ये था वो था। मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, बीती ताही बिसारते। हो सकता है कि आप सोचोगे मैं ज्ञान देने आया हूँ, लेकिन ज्ञान नहीं दे रहा हूँ कि कुछ कॉल्स और मैसेज ऐसे आए कि मुझे ये वीडियो आज व्यस्त होते हुए भी बनाना पड़ा। तैयारी करने की हिम्मत नहीं है। आप याद रखें, जो पावर है वो किसी की बपोती नहीं है। पावर इज पर्सनल, शक्ति हमारी निजी होती है। एक बार गिरे दूसरी बार उठो। जो हिंदी के अभ्यर्थी हैं उन्होंने सूरदास की झोंपड़ी लेसन पढ़ा होगा। सूरदास की झोंपड़ी में जो सूरदास होता है उसे जब वो बच्चा पूछता है कि अगर आपकी झोंपड़ी एक बार फिर से कोई जला देते, तो वो यही बोलता है कि मैं अपनी झोंपड़ी को अगर कोई सौ बार जलाए तो सौ बार बनाऊंगा, हजार बार जलाए तो हजार बार बनाऊंगा। जब तक सफलता नहीं तब तक झुकना नहीं है, मैं झुकेगा नहीं, है ना। खूब मूवीज आती है, motivation दे जाती है, फिर भी जो लोग बोलते हैं कि मैं अब तैयारी करने की हिम्मत नहीं है, मैं उन लोगों से एक ही बात कहना चाहता हूँ कि एक रीट की भर्ती रद्द होने से अपना जीवन नहीं रुका करता, और ऐसा नहीं है कि अब अपना आगे सिलेक्शन नहीं होता। मैं अगर अपनी खुद की बात लूँ तो आपको एक बात बता दूँ, जब आपको याद होगा कि लगभग इकतीस सौ सीटें आई थी फर्स्ट ग्रेड में हिंदी की, तब उस भर्ती में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था, जबकि कोई भर्ती रद्द नहीं हुई थी, एग्जाम टाइम पे हुआ था, सब कुछ अच्छा हुआ था। लेकिन उसके बाद जब दो हज़ार सोलह में पहले जब तैयारी स्टार्ट की, तो आज जैसा secondgrade में, आज जैसा secondgrade में बारह सौ सीट्स हैं, तब भी हमारे टाइम भी बारह सौ ही थी। उसके बाद जब एग्ज़ाम हुआ तब बाद में 600 और बढ़ा दी गई थी एग्जाम होने के बाद। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपका इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ तो अगली बार नहीं होगा। अरे ईश्वर आपसे थोड़ी सी मेहनत और मांगता है, वो चाहता है कि दो कदम तू और चल, तो कहाँ दिक्कत है। पावर इज पर्सनल, पावर हमारी खुद की निजी है, हमारे पास और कुछ नहीं है। ये पैसा हमारा निजी नहीं है, ये घर मकान सब कुछ, कुछ भी हमारा निजी नहीं है, लेकिन शक्ति हमारी निजी है। एक बार अगर हमने सोच लिया, ठान लिया, तो निश्चित रूप से हम सफलता प्राप्त करेंगे। और आप घबरा रहे हो, लेकिन हम सोच रहे हैं कोई बात नहीं, क्योंकि कई बार हम जिसे गलत समझते हैं वो अच्छा होता है। सपोज that जिस हिसाब से मतलब चला था कि भाई नकल हुई है नहीं हुई है, इसमें मैं नहीं उलझना चाहता, लेकिन अगर आपका उस लास्ट फाइनल कट ऑफ के बाद भी सिलेक्शन नहीं होता, तब आप किसको मुंह दिखाते? तब रोते? रोने से सिलेक्शन होता, होता क्या? नहीं होता। आप खुद सोचो, आपको सीट्स जो हैं, अब रीट में भी आपको जो सीट्स हैं वो कितनी मिलेगी आपको? सीट्स लगभग आप मान लीजिए कि एक तो तीस हज़ार सीटें सीधी सेकंड लेवल की हो रही है, या हो सकता है आगे भी बढ़ाया जा सकता है, कम तो करेंगे नहीं खैर। तो ये भी अपने आप में तो बहुत बड़ी बात है ना, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अब कुछ लोग कहते हैं इसमें दो पेपर होंगे, तो मैं इस पर भी अभी चर्चा करूंगा। थोड़ा सा मेरा वीडियो अगर आप इच्छुक हैं तो ध्यान से देखें। मैं फिर इस पे आ जाता हूं एक बार। पावर इज पर्सनल, शक्ति हमारी निजी है। हार मत मानिए, हार मत मानिए। संघर्ष से ही हम एक दिन जो है इतिहास रचेंगे। संघर्ष करते रहिए। अच्छा, कितना साल? ज्यादा से ज्यादा बारह महीने और। अब कुछ लोग बोलेंगे सर आपको क्या पता, हम ऐसे रो रहे थे वैसे। एक बीएसटीसी वाला लड़का जो था वो मतलब बीएसटीसी कर रहा था, ऑब्वियसली फर्स्ट लेवल का लड़का है तो फ्रेशर तो होगा ही होगा, युवा लड़का था बीस बाईस साल का, और वो मुझे मैसेज कर रहा है सर मैं तो मर जाऊंगा, ये कर जाऊंगा, वो कर जाऊंगा। अरे यार हद हो रही है, मतलब इतना सहन शक्ति नाम की चीज़ ही नहीं है। हमने द, लगभग मैंने क्या, कई लोग आप देखते हो पंद्रह पंद्रह वर्षों तक संघर्ष करते रहते हैं, अंततोगत्वा उन्हें सफलता प्राप्त होती है। और आपने साल दो साल सफलता की सिलेक्शन नहीं हुआ तो हार मान ली, ये कहां का न्याय है? एक बार अपनी शक्ति को पहचानो, एक बार अपनी शक्ति को पहचानो। जो कमियां रही थी, जो कमियां रही थी उन्हें सुधारो। सही मार्गदर्शन जो मिल रहा है, हो सकता है कईयों को मेरी बात पसंद ना आए, लेकिन आप में से बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो मेरे, मुझे फॉलो करते हैं, जो मेरी बात को समझते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि मैं एक बड़े भाई की तरह या कईयों को छोटे भाई की तरह बहुत सही राय दे रहा हूँ। और आपको बहुत जल्द मैं Secondgrade के अकॉर्डिंग जो है टाइम टेबल भी दे दूंगा, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग आपको जो है क्लासेस भी मैं आपको बराबर दे ही रहा हूँ, ठीक है, क्लासेस भी दे रहा हूँ, टाइम टेबल भी दे दूंगा। टेस्ट सीरीज जो हिंदी की टेस्ट सीरीज भी हिंदी पॉइंट ऐप पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, टेस्ट सीरीज भी चला रखी है। इसी के साथ जीके की टेस्ट सीरीज भी गौरव जी ने चला रखी है, और मैं भी एक अलग शेड्यूल के हिसाब से जीके की टेस्ट सीरीज ला रहा हूँ, वो भी नाम मात्र चार्ज पर, ठीक है। मैं भी बहुत बढ़िया टेस्ट। फिर आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हो रहा?
कैसे नहीं होगा सिलेक्शन? आप कुछ लोग सीटों से घबरा रहे हैं, ये हो क्या रहा है? सबसे पहले अपना ध्यान एकाग्रचित करो, खुद को संयमित करो। सबसे इंपॉर्टेंट है खुद को संयमित करो, खुद को अनुशासित करो कि मुझे तो संयमित और अनुशासित होने के बाद में ही आपको सफलता मिलेगी। याद रखना कि संयमित इसलिए करो क्योंकि आप देखो तो संयम रखो कि हाँ पेपर होगा और मैं इस बार सफल होऊंगा। संयम का अनुशासित, आप पहले डिसाइड करो, निश्चय भी करो साथ में कि मुझे Second Grade करनी है या रीट करनी है या 1stgrade करनी है, कॉलेज लेक्चरर करनी है, कौन सी करनी है। अनुशासित और फिर अनुशासन में रहकर तैयारी करो, सफलता झक मार कर आएगी। अरे व्यस्त मतलब आप क्या जानते हो इजी वे में सफलता किसे प्राप्त हुई है आज तक? मुझे तो खुद को नहीं हुई, लेकिन मैं अपनी जो अपनी जो पूर्व जो मैंने आ, सहन किया, जो मैंने संघर्ष किया, मैं उसको अभी तक आपके सामने नहीं लाना चाहता। मैं लाऊंगा, एक दिन जरूर लाऊंगा, लेकिन अभी वो समय नहीं आया, अभी समय शेष है। आप घबरा रहे हो। शक्ति हमारी निजी है, अगर मान लिया तो हार है, ठान लिया तो जीत है। ये आपने सुना होगा। अगर आपने ठान लिया तो जीत निश्चित होगी और मान लिया तो हार निश्चित होगी। मन के हारे हार, मन के जीते जीत। मेरा मन कभी नहीं हारता, चाहे पेपर को एक महीना भी पड़ा तो हारता नहीं, और आप लोग हार मान रहे हो। अब एक बार, एक बार मेरे कहने से अगर कुछ मानते हैं, जो नहीं मानते हैं वो चैनल से छोड़ के जा सकते हैं, सब स्वतंत्र है। जो मेरी बात को मानता है, एक बार जी जान लगाकर मेरे साथ तैयारी कीजिए। मैं इस बात को मजबूती के साथ कह सकता हूं और पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं कि Second Grade या रीट में से वो सीट निकाल लेगा। Second Grade या रीट में से सीट निकाल लेगा कैसे? और मैं मेरा मार्गदर्शन जो मानना चाहते हैं वो मुझे ध्यान से सुने। जो व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं, याद रखना उनकी तैयारी कॉलेज लेक्चर से मिलती है। जैसा कि गणपत जी राजपुरोहित ने भी एक बात बोली थी, मुझे आज किसी स्टूडेंट ने बताई थी, और ये बात मैं बहुत लंबे समय से खुद बोल रहा हूं। क्या बोल रहा हूं मैं खुद? कि Second Grade की जो तैयारी आपके लिए हितकारी साबित होगी। मेरी बात को ध्यान से समझना, Second Grade की तैयारी करने वाला इस बार असफल नहीं होगा। कैसे? Second Grade में लगभग दस हजार सीटें, मैं सभी सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, और रीट में जो है इस बार लगभग मतलब तीस हजार तो मान के चल रहे हैं और हो सकता है आगे भी बढ़ जाए।
आपको पता है कि रीट में इस बार दो पेपर होंगे, एक तो वही जो टेट का होता है जिसमें अभी वो आपका हुआ था वही सिलेबस रहेगा, उसके बाद एक विषयवार पेपर होगा। विषयवार पेपर में क्या होगा, 20 नंबर यानी 10 क्वेश्चन शिक्षा मनोविज्ञान के आएंगे, 10 क्वेश्चन बाल मनोविज्ञान के आएंगे। पहले जो टेट में सिलेबस चलता था मैं वो बता रहा हूं, लेटेस्ट में वो क्या इसमें परिवर्तन करेंगे वो मैं नहीं जानता, लेकिन इससे लगभग मिलता जुलता रहेगा। 10 से 10 क्वेश्चन जो हैं rajasthan gk के आएंगे, 10 क्वेश्चन करंट के आएंगे, कितने, 1 2 3 4 40 हो गए, और 60 क्वेश्चन आपके विषय के आएंगे। और वो विषय, वो विषय और ये राजस्थान और करंट, यानी ये 80 क्वेश्चन वही होंगे जिसकी आप 2ndGrade में तैयारी कर रहे हो। तो 2ndGrade की तैयारी के 80 क्वेश्चन आपके यहां काम आएंगे। साथ में जो टेट में आप मनोविज्ञान पढ़ रहे हो तो मनोविज्ञान के 30, आपको मनोविज्ञान यहां पर भी पढ़नी पड़ेगी। अच्छा 80 क्यों, ये देखिए, ये रे पूरे के पूरे 100 क्वेश्चन जो सेकंड पेपर है वो पूरा 2ndGrade में है। तो जो 2ndGrade की तैयारी करेगा, खुदा ना खास्ता अगर उसका 2ndGrade में सिलेक्शन नहीं होता है तब भी वो रीट में सिलेक्शन ले पड़ेगा, कंटिन्यू तैयारी रखनी है। लेकिन जो रीट में कर रहा है ना वो 2ndGrade की सीट नहीं निकाल पाएगा। जिसका कंसंट्रेशन रीट है और वो कहता है नहीं मैं 2ndGrade की तैयारी कर रहा हूं, नहीं, ऐसा मुझे नहीं लगता, मेरा मानना ऐसा व्यक्तिगत राय है, मैं ज्यादा डीप नहीं जाऊं, इसलिए आपको बोल रहा हूं आप 2ndGrade पर फोकस रखें। अच्छा गुरुजी में तो सीटा कम है, ईडब्ल्यूएस की कितनी है, एससी की कितनी है, एसटी की कितनी है, अरे भाई तेरे को कितनी चाहिए, एक चाहिए। अब एक बात बताता हूं, मोस्टली किसी भी सब्जेक्ट, लेकिन यहां मैं हिंदी की सब्जेक्ट की बात करूंगा, आप अन्य सब्जेक्ट वाले भी इस वीडियो को देख सकते हैं और अंदाजा देखो। मैं कहता हूं अगर हिंदी में 130 और जीके में 70 मानकर अपन तैयारी करते हैं, अपना लक्ष्य क्या है <coughs> कि 200, अर्थात मुझे इस बार हिंदी में 400 नंबर बनाने हैं, उसके बाद चाहे सीट कितनी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। जो सीट देख के तैयारी कर रहा है वो कहीं ना कहीं चूक कर रहा है। अरे आप सीट चाहे पीछे कितनी हो, जो आगे दौड़ने वाला होता है, जो फर्स्ट रैंकर होता है, जो टॉप आने वाला होता है, उसे पता ही नहीं है कि मेरे पीछे भीड़ कितनी है, उसे नहीं पता है मेरे पीछे भीड़ कितनी है, क्या वो सारे रुक गए क्या, मुझे नहीं पता, उसे नहीं पता है। उसका एक ही टारगेट है, उसे वो लक्ष्य दिखाई दे रहा है कि मुझे तो वहां तक सबसे पहले पहुंचना है और मेरे आसपास कोई दूसरा आ नहीं रहा। तो आपको सीटें क्यों देखनी है, पीछे कितने आ रहे हैं, कि हमारे भाईलो आयोग को नहीं पीछे क्यों देखना है। आप अगर ढंग से तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन सुनिश्चित है, 2ndGrade को चुने। अच्छा दूसरा, एट प्रेजेंट तो 2ndGrade के चांसेस पूरे बन रहे हैं कि आ, कभी भी विज्ञप्ति जारी हो सकती है।
तो फिर आप जो सामने पड़ी है उसकी तैयारी नहीं कर रहे और कहते हैं सर मैं तो फर्स्ट Grade की तैयारी में लगा हुआ हूँ, मैं तो इसमें लगा हूँ। यार कमाल की बात कर रहे हो, जो सामने है उसको तो छोड़ दिया और जो अभी तक आई नहीं है उसकी तैयारी में लगे हुए हो। सबसे पहला नियम होता है सही सही ढंग से सही फैसला लीजिए कि करना क्या है, ये डिसाइड कीजिए, ये या ये, रीट या secondgrade या 1stgrade या कॉलेज, करना क्या है पहले ये डिसाइड कीजिए। और ये समय और परिस्थितियों के आधार पर यही निश्चय कीजिए कि मुझे secondgrade की तैयारी में लगना है, बाद में जो होगा देखा जाएगा। पहले अगर secondgrade आ जा, और secondgrade तो आने पे है। और इस बार एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, देखो निश्चित रूप से एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम रद्द हुआ है तो सरकार पर दबाव ज़रूर है। तो मेरा मानना है कि सरकार जो भी एग्ज़ाम डेट देगी उस पर वो पेपर भी तुरंत करवाएगी। अब उस समय कुछ एक दल आएगा, पेपर को आगे करो वगैरह करो, हर तरह चलेगा, लेकिन इस बार सरकार 100% पेपर टाइम पे करवाएगी। और आप लोग 4 से 5 महीने आपके हाथ में हैं, आप ईमानदारी से तैयारी कीजिए। मेरे पास कोई लाग लपट नहीं है कि मैं जो ऐसा motivation करूं, इस तरह से दिखाऊं, मेरे पास तो ऐसा नहीं, मैं जो, जो मेरे मन में आया मैं वो आपको से कह रहा हूं। और मैं काफ़ी दिनों से ये शेयर करना चाहता था कि क्यों आखिर भटक रहे हैं, secondgrade की तैयारी करो। मेरे पास बहुत से फ़ोन्स भी आए हैं, मैंने उनको यही कहा भाई मेरी व्यक्तिगत राय secondgrade की है, बाकी तेरी इच्छा हो वो कर ले। मैं फिर कह रहा हूँ दोस्तों, secondgrade की तैयारी यकीनन आपको सफलता दिला देगी। मैं बिल्कुल भी इस बात को कहने में ऐसा नहीं है कि मेरे मन में किसी प्रकार का कोई संशय है, मैं तो पूर्ण आत्मविश्वास के साथ कह रहा हूँ कि मुझे ऐसा लगता है, मेरा मन यह कहता है secondgrade करने वाला इस बार मेहनती बच्चे की बात कर रहा हूँ, जो मेहनत वास्तव में ईमानदारी से तन मन से मेहनत करेगा, वो अगर इसमें किसी कारणवश चूक भी गया तो वो रीट को ले पड़ेगा, लेकिन वो जॉब के बिना तो नहीं रहेगा। Power is personal, power is personal. शक्ति हमारी निजी है, उस पर किसी का कोई अधिकार नहीं है, उस पर किसी का, और वो कितनी है ना तो तुम जानते हो ना मैं जानता हूँ। मेरे अंदर कितनी शक्ति है इसे मैं भी नहीं जानता, लेकिन हमें इसको पहचानने की ज़रूरत है। और वो पहचानना क्या है? हाँ मैं साला कर सकता हूँ, मैं झुकेगा नहीं साला, है ना, सुना है ना वो पिक्चर देखिए, मैं इसे कर सकता हूँ, इस बार मैं हार नहीं मानूंगा, मैं हार नहीं मानूंगा। अगर ये कैपेबिलिटी है, योग्यता है और कर सकते हो तो साथ में जुड़ें, फायदा होगा। चाहे हिंदी वाले अभ्यर्थी हिंदी के नहीं हैं तो भी बता दूं, जीके का भी एक से बढ़कर एक आपको मैटर मिले, कंटेंट मिलेगा, बढ़िया टेस्ट सीरीज मिलेगी, बढ़िया प्रश्न मिलेंगे और पूर्ण रूप से ईमानदारी से आपको तैयारी करवाएंगे। फिर भी आपको लगता है कि नहीं हमें तो ये करना है, बहुत से स्टूडेंट भटके हुए हैं, मैं देखता भी हूँ, फिर कोई ज़्यादा ही बहस करता है तो मैं कहता हूँ भाई ठीक है तू सही होगा, मैं हो सकता है गलत हूँ।
ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, एक अपनत्व के नाते, एक, एक परिवार के नाते आपको समझाना है, एक जो यूट्यूब का परिवार है उसके नाते आपको समझाने आया हूँ। अगर समझ आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं आए तो मेरे शब्द मेरे वापस। लेकिन मैं इतना जानता हूँ, पावर इज पर्सनल, पावर हमारी पर्सनल है। सोच लीजिए आपको क्या करना है और ज़्यादा समय मत गवाइए। आजकल में फाइनल डिसाइड कीजिए और बढ़िया, और एक बार सोच लो तो फिर पीछे मुड़ के मत देखना। एग्ज़ाम चाहे जुलाई में हो, सितंबर में हो, 2023 जनवरी में हो, जब तक नहीं हो चलने दे गाड़ी, रुकना नहीं। तो रुकना नहीं कभी हार के। बहुत ही धैर्य से और आराम से रिलैक्स होकर, मैं बहुत स्पीड से बोलता हूँ पढ़ाते समय, लेकिन बहुत ही ईजी वे में आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। मेरी बात को समझें, गहराई को समझें कि Secondgrade करने वाला रीट में सिलेक्शन तो पक्का लेगा, तो Secondgrade ही करे, लेकिन जो केवल रीट की कर रहा है वो ऊपर वाली तीनों भर्तियां खो देगा। और Secondgrade से 1stgrade की ओर जाना भी हिंदी वालों के लिए विशेष रूप से ईजी रहेगा, क्योंकि सब्जेक्ट पूरा हाथ में होता है, तैयार होता है। लेकिन अगर आप रीट की कर रहे हो तो ना तो आप Secondgrade में जा पाओगे और ना ही आप 1stgrade में जा पाओगे। फैसला आपका है, अर्जी मेरी है और मर्जी आपकी है कि आपको क्या करना है। पावर इज पर्सनल, शक्ति को पहचानो, ये शक्ति हमारी निजी है, इस शक्ति को पहचानना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में हिंदी पॉइंट ऐप का लिंक दिया हुआ है, उसे ज्वाइन करें और उसमें टेस्ट सीरीज दी हुई है, उसे टेस्ट सीरीज के बराबर शेड्यूल भी दिया हुआ है और टेलीग्राम का लिंक भी दिया हुआ है। टेलीग्राम को ज्वाइन करें, वहाँ शेड्यूल दिया हुआ, शेड्यूल के वाइज, शेड्यूल वाइज हिंदी की तैयारी स्टार्ट करें और डेली प्रैक्टिस करें। आगे आने वाले समय में पूरे पैटर्न ब्लूप्रिंट के आधार पर बढ़िया पेपर्स होंगे, डेढ़ डेढ़ सौ क्वेश्चन के, वो देने दें, एक से बढ़कर एक क्वेश्चन मिलेगा और आपको खुद को कॉन्फिडेंस आएगा कि मैं मुझे आज बहुत फ़ायदा मिला है। जैसा कि जो पिछली टेस्ट सीरीज थी उसमें लगभग टॉप टेन आते हैं, तो टॉप टेन जो आए थे मुझे नाम मिले हैं कि पिछले टेस्ट में टॉप कौन-कौन आए हैं। फर्स्ट तो है एट सिक्स नाइन थ्री नाम से है, सीमा स्वामी, मंजू विश्नोई, पूजा तिवारी, मनोहर चौधरी, रचना सांगवा मैडम Secondgrade है वर्तमान में, निर्मा राठौड़, निर्मला बारूपाल और सुमन शर्मा। इस टॉप टेन में मंजू विश्नोई, पूजा तिवारी और निर्मा राठौड़ और निर्मा बारूपाल और सुमन शर्मा, यानी आप यूं देख सकते हैं five, sorry four five and seven eight nine ten, चारों के चारों मेरे जो यहाँ ऑफलाइन स्टूडेंट बैठते हैं, ऑफलाइन स्टूडेंट है। आप खुद समझ सकते हैं कि मैंने किस हिसाब से इनको तैयारी करवाई है।
और अभी भी ऑफलाइन ऑनलाइन हर तरह से मार्गदर्शन जारी है, बस आपके समझने की बारी है कि अब आपके संभलने की तैयारी, आप कब समझते हैं। फिर से कह रहा हूं, जागो फिर एक बार, अब जागने का समय आ गया, जागो फिर एक बार, क्योंकि पावर इज पर्सनल। अपनी शक्ति को पहचानो, हार मत मानो। अपनी शक्ति को पहचानो, हार मत मानो, एक बार और कोशिश करके देखो, सफलता बहुत नज़दीक है, बस वो इंतज़ार कर रही है आपके दो कदम और चलने का। मेरी क्लासेस आपको मिलती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद। आपको एक गणित मैंने बताया है, अच्छा लगता है तो अच्छी बात है। मैं बहुत जल्द आपको एक टाइम टेबल भी दूंगा कि आपको कैसे पढ़ना चाहिए नियमित घर रहकर। मैंने पहले नहीं दिया क्योंकि टाइम टेबल एक ऐसी चीज़ है जो पहले स्टूडेंट्स को तैयार तो करें, उसके बाद उन्हें देता कि वो पढ़ना स्टार्ट करें। और यू अभी कमेंट बॉक्स में आप बताएं कि वास्तव में आपको टाइम टेबल की आवश्यकता है क्या। मैं यही देखना चाहता हूं कि कितने स्टूडेंट्स तक मेरी बात पहुंची है और कितने स्टूडेंट्स मेरी बात को समझने के लिए तैयार हैं, तो मुझे भी लगेगा कि नहीं, टाइम टेबल देने की अब ज़रूरत आन पड़ी। तो बहुत बहुत धन्यवाद और शुभ रात्रि। फिर भी मेरी कोई कही गई बात आपको बुरी लगी है तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।